Welcome to my YouTube channel Learning with Dignity. My name is Garima. Hello students, आज हम करेंगे class one English N C E R T Marigold का Unit-7 की स्टोरी Sundari. Who was Sundari? Sundari कौन थी? तो Sundari was a big red, white and blue kite. Sundari एक पतंग थी जो काफ़ी बड़ी, लाल, सफ़ेद और नीले रंग की थी। आप ये पिक्चर में देख सकते हैं। When Bobby made her, she smiled at him. और बॉबी इस लड़के का नाम है। इसने इस पतंग को बनाया है और ये इसे देखकर मुस्कुरा रही है। You are beautiful and I will call you Sundari, he said. तो बॉबी कहता है कि तुम बहुत ही खूबसूरत हो और मैं तुम्हें सुंदरी कह के पुकारूंगा। One day Bobby took Sundari to the fair. तो एक दिन बॉबी सुंदरी को एक मेले में ले गया। फेयर होता है मेला। द बैंड वॉज प्लेइंग, और वहाँ पर बाजे बजाए जा रहे थे। एंड एवरी वन वॉज स्माइलिंग, और हर कोई मुस्कुरा रहा था। A merry go round was playing a happy little tune. Merry go round आपने झूला देखा होगा जो गोल गोल घूमता है, जिसमें लकड़ी के घोड़े और जानवर लगे होते हैं, जिस पे बच्चे बैठते हैं। उसमें एक छोटी सी लिटिल ट्यून यानी मधुर संगीत बज रहा था। It was carrying lots of boys and girls round and round on its wooden animal. और जो मैरी गो राउंड है उसमें बहुत सारे लड़के लड़कियाँ गोल गोल घूम रहे थे और उस पर वो लकड़ी के जो जानवर होते हैं उस पर वो बैठे हुए थे। Bobby looked for an open space. अब बॉबी जो था अपनी सुंदरी के साथ था और वो एक खुली जगह ढूंढ रहा था। Where he could run and fly his kite, और जहां वो अपनी पतंग को उड़ा सके, दौड़ सके। Sundari looked too. सुंदरी भी ऐसी ही कोई जगह ढूंढ रही थी। Out in the grass ran Bobby. अब जो घास थी वहाँ पर बॉबी दौड़ने लगा। Holding up his kite as high as he could, और अपनी पतंग को जितना ऊंचा पकड़ सकता था उसने उतना ऊपर पकड़ रखा था। Puff, the wind came along. तभी वहाँ पर एक हवा का झोंका आया। Sundari started to fly up. अब सुंदरी जो थी वो काफ़ी ऊंचाई पर उड़ने लगी। But she could not go very high. लेकिन वो ज़्यादा ऊपर नहीं जा सकी। A little dog was holding on her tail, long tail. एक छोटा सा जो कुत्ता था उसने सुंदरी की पूंछ को पकड़ लिया था। ये देखिए पिक्चर में डॉग ने सुंदरी की जो पूंछ है उसको पकड़ रखा है। It was in his mouth, और जो लॉन्ग टेल थी, पूंछ थी, वो कुत्ते के मुंह में थी।
Bobby shooed the dog away. अब बॉबी ने कुत्ते को दूर भगाने की कोशिश करी। We will try again, Bobby said. Bobby ने कहा, हम एक बार फिर कोशिश करेंगे। This time Sundari leaped up in the air. और इस बार सुंदरी ने हवा में तेज़ी पकड़ ली, वो ऊंचा जाने लगी। She tugged hard. Tugged होता है पूरे जोर लगाकर खींचना, और उसने पूरे जोर लगाकर कोशिश करी और वो ऊपर उठने लगी। Oh how she wanted Bobby to let go of her string. और अब क्या था, वो चाहती थी कि बॉबी उसे जाने दे, ऊपर जाने दे, जो धागे से वो बंधी थी उसको छोड़कर। She gave a big tug. और सुंदरी ने काफ़ी तेज़ से खींचा अपनी तरफ को। Bobby had to let her go. और अब बॉबी को उसको जाने देना पड़ा। We cried सुंदरी। और सुंदरी हवा में उड़ती हुई बोली, wee. Now I can fly as high as I please. और अब मैं जितना ऊंचा चाहूँ उड़ सकती हूँ अपनी खुशी के अनुसार। एंड अवे she went. और वो दूर चली गई। She flew up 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 in the air. और वो हवा में ऊपर की तरफ उड़ती जा रही थी, ही उड़ती ही जा रही थी। तो ये चैप्टर फिनिश हो गया। चलिए इसके हार्ड वर्ड और क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। न्यू वर्ड्स। बैंड। बैंड होता है a group of musical instruments जिसमें अलग-अलग तरीके के बाजे बजाए जाते हैं। डिजी, डिजी माने चक्कर आना। स्माइल मतलब मुस्कुराना। स्ट्रिंग होता है धागा या तार जिससे पतंग बंधी होती है, जिसे हम डोरी कहते हैं। टग होता है पूरे बलपूर्वक खींचना। विंड होती है हवा। Let's read. I feel dizzy on a merry go round. तो हम लोग जब किसी झूले पर झूलते हैं या मैरी गो राउंड पर झूलते हैं तो हमें चक्कर महसूस होने लगते हैं। ऐसा लगता है कि हम गोल गोल घूम रहे हैं। The band was playing a tune. और जो बैंड था वो एक मधुर धुन बजा रहा था। Reading is fun. Question one, who made Sundari? तो सुंदरी को किसने बनाया? Answer, Bobby made Sundari. सुंदरी को बॉबी ने बनाया। Question two, why did Bobby call his kite Sundari? तो बॉबी जो है अपनी पतंग को सुंदरी क्यों कहता था? Answer, Bobby called his kite Sundari because it was beautiful. Bobby अपनी पतंग को सुंदरी इसलिए कहता था क्योंकि वो बहुत खूबसूरत थी। Question three, did Sundari fly very high at first? तो क्या सुंदरी जो है सबसे पहले काफ़ी ऊंचे उड़ी? आंसर है no, Sundari did not fly very high at first. नहीं, सुंदरी जो है पहले पहल सबसे ऊंची नहीं उड़ पाई। Question four, what made Sundari really happy? तो क्या चीज़ है जिसने वास्तव में सुंदरी को खुश कर दिया? Answer, Sundari became really happy when Bobby let her go and fly high in the sky. तो जो सुंदरी है वो वास्तव में तब खुश हुई जब बॉबी ने उसको जाने दिया और हवा में, आसमान में ऊंचे उड़ने दिया। Let's talk. Do you like to fly kites? तो क्या आपको पतंग उड़ाना पसंद है? Answer, yes, I like to fly kites. मुझे पतंग उड़ाना बहुत पसंद है। Question number two, who helps you to fly kites? तो आपकी कौन मदद करता है पतंग उड़ाने में? तो आंसर है my brother helps me to fly kites. पतंग उड़ाने में मेरा भाई मेरी मदद करता है। Now question number next, let's share. Take the object you need to fly a kite, colour the kite. तो यहाँ पर आपको ये काइट की पिक्चर दी है, आपको उसको कलर करना है। और क्या-क्या ज़रूरत पड़ता है? Stick, no. Roller, yes. Glue, yes. Pair of scissor, yes. Basket, no. Paper, no. Ball, no. तो आपको क्या-क्या चीज़ें ज़रूरत पड़ती हैं? Roller, glue and pair of scissor. ये चैप्टर फिनिश हो गया, इसके क्वेश्चन आंसर और exercises हो गए। आपको कैसे लगे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।